Hi, this is N H Green from Green English. आज हम GILLU MAHADEVI VERMA के द्वारा लिखी गई कहानी को देखेंगे। इस कहानी का नरेशन आई के पॉइंट ऑफ व्यू से है, जो लेखिका हैं। चलिए अब शुरू करते हैं। एक सुबह जब मैं कमरे से बरामदे में आती हूँ तो दो कौवों को गमले के पास चोंच मारते हुए देखती हूँ, मानो कि वह लुक्का छिप्पी खेल रहे हों। अचानक मेरी नज़र गमले और दीवार के बीच जाती है, जिसमें किसी छोटे से जीव को छुपता हुआ महसूस करती हूँ। वहाँ एक गिलहरी का बच्चा शायद घोंसले से गिर गया हो। कौवे उसे अपना आसान शिकार समझ रहे होते हैं। उसके शरीर पर दो घाव होते हैं और वह गतिहीन होते हुए गमले से चिपक जाता है। सब कहते हैं अब इसका बचना मुश्किल है, इसे अकेला छोड़ दिया जाए, लेकिन मेरा दिमाग इसे कबूल नहीं करता और मैं सावधानी से उसे उठाकर कमरे में लाती हूँ। उसके घावों से खून को, को रुई से पोंछती हूँ और उस पे पेनिसिलिन मलहम लगाती हूँ। मैं रुई से उसे दूध की कुछ बूंद पिलाने की कोशिश करती हूँ, लेकिन वह मुंह नहीं खोलता है, जिससे दूध की बूंद बगल से गिर जाती है। तीसरे दिन वह अपनी नीली शीशे जैसी आंखों से चारों तरफ टकटकी लगाकर देखता है। वह छोटे-छोटे पंजों से मेरे उंगली को पकड़ता है। अब हम उसे GILLU कहकर पुकारने लगते हैं। मैं तार की सहायता से एक फूल की टोकरी में कुछ रुई डालकर खिड़की पर लटका देती हूँ और दो साल तक वही उसका घर होता है। जब वह भूखा होता है तो चिक चिक की आवाज़ निकालकर मुझे बुलाता। फिर मैं उसे कुछ बिस्किट और काजू दे देती। उसकी आवाज़ सुनकर कुछ और गिलहरियां भी खिड़की के पास आ जाती। एक दिन कुछ कीलों को निकालकर मैंने एक छोटा सा होल बना दिया जिससे वह बाहर आ जा सके। वह सारे दिन पेड़ों पे चढ़ता और उतरता रहता। वैसे तो मेरे पास बहुत से पालतू जानवर हैं, लेकिन किसी की भी हिम्मत नहीं होती कि मेरे साथ मेरे थाली से खाए। लेकिन GILLU एक अपवाद था। वह मेरे डाइनिंग रूम में खिड़की से आता और मेरे थाली में बैठ जाता। किसी किसी तरह मैंने उसे थाली के बगल में बैठना सिखाया। उसका पसंदीदा खाना काजू था। इसे मिलने पर बाकी सारी चीज़ों को खाने से इनकार कर देता। एक बार मेरा हादसा एक मोटर कार से हो गया। कुछ दिन मुझे अस्पताल में रहने पड़े। उन दिनों जब भी कोई मेरे कमरे को खोलता, GILLU दौड़ता हुआ आता, मुझे ना पाकर अपने घोंसले में फिर से लौट जाता।
सभी उसे काजू देते। लौटने पर जब मैंने घोंसला को साफ किया तो देखा सारे काजू वैसे ही पड़े थे, उसने छुआ भी नहीं था। उन आफत के दिनों में वह मेरे तकिए के पास बैठता और अपने मुलायम फरों से मेरे ललाट को सहलाता, जैसे कोई नर्स मेरी देखभाल करती। गर्मी के दिनों में वह ठंडक पाने के लिए सुराही के बगल में लेटा रहता और मेरे करीब भी रहता। गिलहरी की ज़िंदगी दो साल की होती है। GILLU भी दो साल का हो चुका था। पूरा दिन वह कुछ नहीं खाया, न ही बाहर गया। रात में वह दर्द से कराहते हुए मेरे पास आया और मेरे उसी उंगली को पकड़ा जिसे उसने बचपन में पकड़ा था। उसके हाथ ठंडे हो चुके थे। मैंने उसे हीटर से सेंकना शुरू किया, लेकिन सुबह की पहली किरण के साथ वह जा चुका था, बहुत दूर, बहुत दूर। उसके झूले को मैंने हटा दिया। मैंने उसे सोनजूही लत्ते के नीचे हमेशा के आराम के लिए रख दिया, इस उम्मीद में शायद किसी बहार के दिन में एक छोटे से पीले जूही के फूल की तरह खिलता हुआ देख लूं। और इसी के साथ यह कहानी ख़त्म होती है। उम्मीद करता हूँ अच्छी लगी होगी। GILLU MAHADEVI VERMA के द्वारा लिखी गई बहुत ही खूबसूरत कहानी है। MAHADEVI VERMA, इनका जीवन काल 1907 से उन्नीस सौ सत्तासी तक था। वे छायावादी काव्यधारा की मुख्य कवयित्री थीं। वे एक प्रसिद्ध कहानीकार और ख्यात हिंदी साप्ताहिक चांद की संपादक भी थीं। उनके कुछ महत्वपूर्ण कार्यों में दीपशिखा, यमानिहार, श्रृंखला की कड़ियाँ और मेरा परिवार है। वे पद्म भूषण के साथ साथ मंगला प्रसाद पुरस्कार, भारत भारती अवार्ड और ज्ञानपीठ अवार्ड भी प्राप्त कर चुकी हैं। वह साहित्य अकादमी की सदस्य निर्वाचित हुई थी।